Treatment of Peromania CBT तो basically Peromania की जो treatment है वो हम Cognitive Behavior Therapy से भी कर सकते हैं जिस तरह Cognitive Behavior Therapy में जो सबसे पहली चीज के हम use करते हैं mostly that is the cognitive restructuring जिसके अंदर हम कोशिश करते हैं कि बच्चा जो है वो अपने antecedent event से related जो thoughts हैं यानि जो उसकी situation है उसे जो related thoughts है उसके उनको वो identify करें और जब वो उनको identify करेगा तो इन thoughts के उपर हम काम करेंगे ये जो thoughts हैं जिसके अंदर हम different किसम के उनके cognitive errors को identify करने की कोशिश करेंगी कि कौन से ऐसे cognitive errors है जो उनको lead करते हैं कि वो जाकर fire set करें तो ये जो thoughts pattern है इसको हम identify करने के बाद और फिर इसकी modification के बाद यानि unhealthy जो उनके thought pattern है उनको healthy thought pattern के साथ चेंज करने के बाद जो consequences हैं उनमें हम किसी किसम की change ला सकते हैं तो first thing हम उनके साथ cognitive restructuring कर सकते हैं then हम उनके साथ cognitive sensitization यूज कर सकते हैं cognitive sensitization का मतलब ये होता है कि हम उन्हें कहते हैं कि वो जहिन के अंदर अपने जहिन के अंदर सोचें कि क्या events हो रहे हैं और उनके अंदर उनके वज़ा से किस किस किसम की जो है problems जो हैं वो phase हो सकती हैं तो इस किसम की जब वो thoughts सोचेंगे और उनके consequences को imagine करेंगे तो slightly they will get the awareness और वो फिर ये देखेंगे कि उनके कितनी उस behavior की वज़ा से कितना cost पे करना पड़ रहा है different लोगों को तो definitely that helps them to lower down their desire to put the fire on इसी तरह marginal desensitization कराई जा सकती है जिसके अंदर उनको ये imagine किया करवाय जाता है कि okay they think about कि वो करना चा रहे हैं fire set करना चा रहे हैं और फिर उसको वो delay करें response को ताके वो fire set ना करें और इसी तरह आईस्ता आईस्ता करते हुए imaginative level के उपर उनकी desensitization की जाती है उस thoughts के साथ जो के thoughts उनके जहन में एकदम से आते हैं जिनके response के अंदर वो fire setting करते हैं then the aversion therapy aversion therapy के अंदर we will train the client about कि अगर वो fire setting करना चाता है और उसको जो उसकी smell है उससे उसको बहुत ज़्यादा comfort मिलता है तो हम उसको ये सिखाते हैं कि okay उसको associate कर ले किसी bad smell के साथ जो कि उसको पसंद ना हो या किसी bad image के साथ जो कि उसको पसंद ना हो इसलिए जैसे ही उसके जहीन के अंदर ये आए के he or she wants to set a fire तो वो image वारी तोर पे उसके जहीन के अंदर click कर जाए so these are the few behavior techniques which we can use also in the CBD क्योंके cognitive behavior therapy के अंदर हम cognitive plus behavior therapies जो हैं वो हम use करते हैं तो ये अगर हम methods different apply करें तो it help the child to control the pyromania so these are only few techniques there are so many others too जो के आप इन बच्चों के साथ इस्तमाल करके इस चीज़ को lower down करने में उनकी help कर सकते हैं Thank you करें पाल